क्या आपको दोस्तों इस तरीके से वर्टिकल वीडियोस बनाने हैं जो आप आपके YouTube Shorts के लिए, Facebook Shorts के लिए या फिर IGTV या Instagram के लिए यूज़ कर सकते हो और उसी के साथ आप आपके WhatsApp status पे भी इसे लगा सकते हो। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए है। हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रेयांश बाठिया और आप देख रहे हो Banthiya's Training and Consultancy। और आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से OBS में हम शॉर्ट वीडियोस क्रिएट करने के लिए जो वर्टिकल फॉर्मेट लगता है वो वर्टिकल फॉर्मेट का रेजोल्यूशन किस तरीके से सेट कर सकते हैं, लेआउट किस तरीके से सेट कर सकते हैं। तो चलिए फिर बिना कोई समय गंवाए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने मेरा OBS open कर लिया है और OBS में ही देखिए वर्टिकल वीडियो ट्रायल करके एक सीन मैंने बनाया है। अब यहाँ पर क्या करना है, तो चलिए मैं और एक सीन ऐड कर देता हूँ और इसे कर देता हूँ डेमो, ठीक है, और इसे करता हूँ ओके। अब बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा कैनवस जो मुझे मिला है वो वर्टिकल मिला है। अब वो किस तरीके से मैंने बनाया है, तो यहाँ पर आपने जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद वीडियो में जाना है दोस्तों, आउटपुट में नहीं जाना है। अगर आप आउटपुट में चले जाओगे तो यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स में भी आप कर सकते हो, बट उसके वजह से आपकी वीडियो क्वालिटी में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। तो इसीलिए सिंपल तरीका होता है वीडियोस में चले जाना है। वीडियोस में चले जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पर 1080 इंटू 1920 का मैंने बेस कैनवस रखा है। जनरली अब आपके पास कौन सा रहेगा, 1920 बाई 1080, ठीक है। जैसा ही मैं इसे अप्लाई करता हूँ तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल जो हमारा ओरिजिनल यूट्यूब के लिए हम यूज़ करते हैं वो वाला कैनवस यहाँ पर आ गया है। बट अब हमें दूसरा वाला कैनवस चाहिए, तो देखिए वापस से मैं वीडियोस में जाता हूँ और सिर्फ इसे रिवर्स कर देता हूँ। तो 1080 इंटू 1920 और इसे कर देता हूँ अप्लाई और ओके। तो देखिए ये कैनवस हमारा वर्टिकल यहाँ पर हो चुका है। कैनवस वर्टिकल हो गया मतलब ही आपका वर्टिकल वीडियो, मतलब ही आपका मोबाइल वीडियो यहाँ पर आप रिकॉर्ड कर सकते हो। अब प्लस करता हूँ, वीडियो कैप्चर डिवाइस मैं यहाँ पर ऑन करता हूँ। अब वीडियो कैप्चर डिवाइस मेरा ऑलरेडी एक सेलेक्टेड है, एग्जिस्टिंग है, इसलिए मैं उसी को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे कर देता हूँ ओके। अब यहाँ पर देखिए मैं इसे एक्सटेंड कर देता हूँ पूरा का पूरा, और अब मैं एडजस्ट कर सकता हूँ कि क्या दिखना चाहिए और क्या दिखना नहीं चाहिए। मान लीजिए मुझे ये पार्ट ही दिखाना है इतना, तो देखिए ये नज़र आ रहा है इस तरीके से। या फिर आप चाहे तो इसे छोटा भी कर सकते हो, किसी कॉर्नर में रख सकते हो या किसी साइड में रख सकते हो या फॉर एग्जांपल बॉटम में रख सकते हो, और ऊपर के एरिया में दूसरी कोई भी चीज़ आप डाल सकते हो, जो भी आपको प्रेजेंटेशन डालना है या दूसरा कुछ भी डालना है जो आपको दिखाना है। तो इससे शॉर्ट वीडियोस आप बड़े ही आराम से कंफर्टेबली OBS में ही बना सकते हो। और एडिटिंग करते वक्त आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों कि आपके शॉर्ट वीडियो का फाइनल आउटपुट एक मिनट से कम होना चाहिए, तभी वो YouTube Shorts पे काम करेगा और Instagram पे भी वो एक मिनट से कम रहेगा तो ही दिखेगा, अदरवाइज वो IGTV पे चला जाएगा। तो IGTV पे भी अगर आपको चाहिए तो आप IGTV के लिए भी फुल स्क्रीन इस तरीके के वीडियोस बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको आज का ट्यूटोरियल बहुत इंटरेस्टिंग लगा। अगर आप चाहते हो कि इस तरीके के शॉर्ट्स के ऊपर मैं और डिटेल स्पेसिफिक कोई टॉपिक पे videos बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और अगर आज के सेशन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव videos आप तक हमेशा पहुंच जाया करे। Thank you.